हमने तो अक्सर यहाँ पर बहुत सारे हैंडसेट्स और कंपनीज और ब्रांड्स को देखा है घपला करते हुए, लेकिन एक रेप्यूटेड ब्रांड जिसका ऑलरेडी बहुत ही अच्छा रेप्यूटेशन मार्केट में, अगर वो पकड़ा जाए तो क्या स्थिति होती है। जी हाँ, realme यहाँ पर पकड़ा गया बहुत सारी चीजों में। लेकिन उसके पहले हम बात कर लेते हैं realme 8 सीरीज के ऊपर। तो realme का 8 और 8 Pro लॉन्च हो चुका है इंडिया में। 8 यहाँ पर आता है आपको MediaTek G95 के साथ और वहीं 8 Pro आता है Snapdragon 720G के साथ। प्राइसिंग वाइज अगर मैं बात करूं तो I am not happy with the price, क्योंकि सिर्फ सुपर एमोलेड और 108 मेगापिक्सल के नाम पर आप यहां पे लोगों को चूना नहीं लगा सकते हैं बहुत सारा पैसा एड ऑन करके। अगर आप यहां कंपैरिजन में देखिएगा तो realme 8 Pro ठीक है, अगर सुपर एमोलेड को अगर साइड किया जाए तो उसके हिसाब से अगर आप देखते हैं तो Poco X3 अभी भी बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है in comparison to complete package. जी हाँ, वहीं अगर कैमरा के लिए अगर आपको लेना है तो Poco X2 भी काफी बेहतर फोन है। कैमरा सेंट्रिक फोन्स अगर मैं 20 से इक्कीस हजार तक में अगर मैं आज भी मुझे किसी को सजेस्ट करना हो तो Poco X2 से बढ़िया कैमरा आपको किसी भी फोन में नहीं मिलने वाला है, चाहे फ्रंट हो या रियर कैमरा हो। अब बात कर लेते हैं realme 8 Pro को लेकर के। तो realme 8 Pro की अगर हम बात करें तो कोई अगर अठारह उन्नीस हजार रुपए फोन में लगाएगा तो इक्कीस हजार रुपए में Mi 10i क्यों ना ले, क्योंकि Mi 10i एक काफी अच्छा चॉइस है और Mi 10i के अंदर आपको वो सारी चीजें मिलती है जो एक फोन में होना चाहिए। नो डाउट सुपर एमोलेड नहीं है, लेकिन यहाँ हाई रिफ्रेश रेट, अच्छी बैटरी, फास्ट चार्जर, अच्छा कैमरा, सब कुछ तगड़ा मिल रहा है। लेकिन realme यहाँ पर don't know क्या किए जा रहा है। इसके पीछे लॉजिक भी आपको मैं बता देता हूं, क्योंकि अगर अभी तक वीडियो देख रहे हैं तो सबसे पहले सब्सक्राइब, लाइक और वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। कोई सवाल तो सुझाव हो तो वो भी कमेंट करके जरूर बताइएगा। लेकिन यहां पर प्रॉब्लम ये है कि realme ने रिसेंटली यहां पे नार्जो सीरीज भी लॉन्च किया था इंडिया में, जिसमें MediaTek 800U और MediaTek का Dimensity 1000 प्लस दो चिपसेट्स यहाँ पे उन्होंने लॉन्च किए थे काफी तगड़े प्राइस में। मैं लिटरली इंप्रेस्ड था इनके चिपसेट से, इनके परफॉर्मेंस से, कैमरा का डिजाइन हो या फोन की डिजाइन हो, कैमरा का आउटकम हो, परफॉर्मेंस हो, सारी चीजों को लेकर के। तो realme को अचानक से क्या हो गया कि realme 8 और 8 Pro एक ऐसे प्रोडक्ट्स को लॉन्च किया है जो कि प्राइस को जस्टिफाई कर ही नहीं रहा है। अब रियलिटी ये है कि एक being a very small YouTuber कोई समझेगा नहीं इन बातों को, बिकॉज बात वही होती है जितने बड़े लोग अगर बोलते हैं तो ज्यादा इंपैक्ट, बट कोशिश करने में क्या जा रहा है। चलिए एक आपको एक एग्जांपल से मैं समझाता हूं कि यहां पर realme 8 या 8 Pro आपको क्यों नहीं लेना चाहिए। सबसे पहली चीज, realme 8 Pro में जो आपको चिपसेट मिलता है 720G, ये आपको इससे काफी बढ़िया चिपसेट मिल जाएगा Poco X3 में, जो कि 732G है। सिर्फ डिस्प्ले को अगर हम साइड करें तो ओवरऑल Poco X3 एक काफी बढ़िया फोन है। अब बात कर लेते हैं यहां पर कि ये सारी चीजें गड़बड़ कैसे हुई। अब सिंपल सी भाषा में अगर आपको किसी पेड़ से फल चाहिए तो सबसे पहले उसके लिए जुगाड़ क्या करना होता है, एक बढ़िया सा जमीन, एक लैंड, उसके बाद फिर वहां पर हम बीज को बोते हैं और सिर्फ पानी और यहां पर मिट्टी के हो जाने से पेड़ नहीं उगाता है। अगर पेड़ उग भी आएगा तो उसके उसमें फल नहीं होंगे। तो फल लाने के लिए हमें क्या करना होता है, प्रॉपरली उसका ख्याल रखना होता है, जिसे हम कहते हैं यूआई अपडेट्स। जी हाँ, साथ ही साथ जब पेड़ लगाया जाता है तो उसको प्रॉपरली पानी वगैरह टाइम पे देने का, मिट्टी के अंदर खाद फर्टिलाइजर डालने का, तो ये सारी चीजें उसको प्रॉपरली एक पेड़ बनाती है और फिर उससे हमें फल मिलता है। realme यहाँ पे क्या कर रहा है, सिर्फ मिट्टी का जुगाड़ किया हुआ है और एक पेड़ छोटा सा कहीं से लाके मिट्टी में लगा दिया है और बस लोगों को दिखा रहा है भाई फल मिल जाएगा, देखो हमने तो पहले बीज नहीं, हमने सीधा पेड़ ही आपको ला करके दिया है। तो बात ऐसी है कि realme यहाँ पर अब अपने कंज्यूमर्स के साथ खेल रहा है। अब प्रैक्टिकल बातों में अगर हम आते हैं तो realme के जितने भी पुराने हैंडसेट्स हैं, आप किसी को भी देख लीजिए, realme x2 Pro या फिर x2 series, x2 की अगर हम बात करें तो ये काफी दोनों पॉपुलर हैंडसेट्स थे जिनको ऑलमोस्ट यहाँ realme भूल चुका है। realme जितने भी अपकमिंग नए हैंडसेट्स हैं सभी पर यहां पर अपडेट्स पुश कर रहा है realme ui 2.0, लेकिन यहां पर इन फोन्स या फिर अगर जितने भी realme के पुराने हैंडसेट्स हैं किसी के भी अंदर realme ui 2.0 अभी तक देखने को नहीं मिला है। अगर हम realme x2 Pro की बात करें तो काफी उसमें अभी भी मेजर प्रॉब्लम्स हैं, काफी सारे बग्स हैं जिसको अभी तक इंप्रूव नहीं किया गया, जैसे बैटरी परफॉर्मेंस, जैसे थर्ड पार्टी अगर आप ऑडियो रिकॉर्डर एप्लीकेशंस अगर आप इस्तेमाल करते हैं और एक माइक अगर लगा करके आप उसमें कनेक्ट करके अगर यूट्यूबर हैं या ब्लॉगर हैं अगर रिकॉर्डिंग करने की कोशिश कीजिएगा तो डिस्टर्बेंस आती है आवाज में। हाँ, इनबिल्ट जो एप्लीकेशन है टूल्स के अंदर realme का खुद का ऑडियो रिकॉर्डर, उसमें दिक्कत नहीं, लेकिन थर्ड पार्टी मैक्सिमम यूट्यूबर्स या ब्लॉगर्स यूज करते हैं ऑडियो रिकॉर्ड करने के लिए, जो कि वहां पर अच्छे से काम नहीं करता है, काफी डिस्टर्बेंस है, अपडेट्स नहीं मिल रहे हैं। x2 Pro इतना पॉपुलर फोन लेकिन कोई पूछने वाला नहीं है। realme यहां कंप्लीटली पीछे जा रहा है धीरे धीरे धीरे। Realme 8 series as per my point मैं किसी को सजेस्ट नहीं कर सकता हूं। अगर मुझसे कोई पूछेगा कि मैं realme 8 या 8 Pro लूं या नहीं लूं, तो मैं क्यों उन्हें सजेस्ट करूं, किस रीजन से मैं सजेस्ट करूं, क्यों? सिर्फ सुपर एमोलेड है। अगर सुपर एमोलेड ही लेना है तो Redmi Note 10 Pro कहां बुरा है? Redmi Note 10 Pro एक फार बेटर ऑप्शन है, एक प्रीमियम डिजाइन मिलता है। realme की जैसे बड़े बड़े डेयर टू लिव पीछे लिखा हुआ नहीं मिल रहा है, कुछ अजीब ही कॉन्सेप्ट है भाई। डेयर टू लिव कौन चाहता है भाई, कोई नहीं लिखता है फोन के नीचे, बट ठीक है आप लिख रहे हो। लेकिन यहां पर अगर हम बात करें
और इनफैक्ट वीडियो एडिट करते करते अभी नजर पड़ी, ये भी बताना जरूरी है कि Realme 8 सीरीज आप देख सकते हैं एक बिग फ्लॉप जाने वाला है, क्योंकि Flipkart पे अभी भी पड़े हुए हैं, ना realme 8 Pro बिका है ना ही realme 8 बिका है। और ये वीडियो ऑलमोस्ट मैं अभी 8 बजे के आसपास मैं इसे शूट कर रहा हूँ, तो आप समझ सकते हैं, इससे अंदाजा आप लगा सकते हैं।
तो एक बड़े बड़े अक्षरों में लिखा है जो मुझे कतई पसंद नहीं है। Redmi Note 10 Pro is still a best option अगर 4G handset ही लेना है सुपर एमोलेड के साथ, कंप्लीटली जस्टिफाइड प्राइस है, काफी अच्छे प्राइस पॉइंट पे अवेलेबल है। अब बात कर लेते हैं realme 8 के बारे में। तो realme 8 ओवर प्राइस्ड है, G95 ठीक है, G95 है, लेकिन कुछ ऐसा चमत्कार नहीं होने वाला है G90 या G95 में। ये हमने अक्सर देखा है सेवन स्नैपड्रैगन 730G हो या स्नैपड्रैगन 730D 32G हो, ज़्यादा मेजर चेंजेस नहीं होते हैं, कुछ ही स्लाइट चेंजेस होते हैं। अगर आप डे टू डे यूसेज कीजिएगा तो आपको आइडिया लगेगा। मैंने 720G भी इस्तेमाल किया है, 730G भी इस्तेमाल किया और 732G भी इस्तेमाल किया है। तो 730 और 732G में कुछ ज़्यादा मेजर डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिलने वाला है। वहीं 720G और 730G में भी 19 और 20 का फर्क है। मैंने काफ़ी बार अपने वीडियोस के माध्यम से यहाँ पे बताने की कोशिश की है, लेकिन बात हो जाती है कि जितनी छोटी कद आपकी है आपको लोग सुनते नहीं है। फिर बात वही आ जाती है, तू क्या बोलेगा, मुझे नहीं पता है, फलाने वाले बंदे ने तो अच्छा बोला था, इसने तो बहुत अच्छा बोला था, जो कि हमारी बातों को लोग इग्नोर कर देते हैं। अब बात कर लेते हैं realme का 8 के बारे में। G95 अच्छा चिपसेट है, मैं बुरा कहीं पर भी नहीं कह रहा हूं, लेकिन प्राइस को जस्टिफाई नहीं कर रहा है। अगर आपको G95 ही लेना है तो फिर यहाँ माइक्रोमैक्स का इन वन कहाँ बुरा है। ठीक है, G95 नहीं मिल रहा है, लेकिन जैसे मैंने आपको बताया स्नैपड्रैगन 730G और 732G में ज़्यादा वास्ट डिफरेंस नहीं है। वैसे ही यहाँ माइक्रोमैक्स इन वन और आपको realme का 8 में ज़्यादा कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं मिलने वाला है, अपार्ट फ्रॉम डिस्प्ले एंड यहाँ पे थोड़े बहुत बैटरी या चार्जिंग वगैरह की अगर हम बात कर लें तो। लेकिन ओवरऑल माइक्रोमैक्स इन वन भी एक काफ़ी अच्छा फ़ोन है। और इनफैक्ट अगर कोई फ़ोन मेरा डेढ़ घंटे में अगर फुल चार्ज हो रहा है और वही कोई दूसरा फ़ोन मेरा एक घंटे दस मिनट में फुल चार्ज हो रहा है, तो भाई बीस मिनट में हम क्या उखाड़ लेंगे, हम कौन सा यहाँ पे झंडा गाड़ लेंगे, हम कौन सा युद्ध पे जा रहे हैं कि भाई मेरे को पंद्रह मिनट बीस मिनट में फुल चार्ज हो ही जाना चाहिए फ़ोन। एक्चुअल होता है एक प्राइस पॉइंट, एक जस्टिफाइड प्राइस और एक वैल्यू सेंट्रिक फोन, जो कि realme यहाँ पर धीरे धीरे भूल रहा है। अगर टेक्निकली हम बात करें तो realme में ही अगर आपको फोन लेना है तो Narzo series is still a best option. Narzo 30 Pro ये सब ऑप्शंस में आप देख सकते हैं, कंसीडर कर सकते हैं, जो कि काफ़ी बढ़िया हैंडसेट है और डेफिनेटली मैं बोलूंगा कि आंख बंद करके वो लेने जैसा है। लेकिन realme 8 सीरीज मैं कंप्लीटली डिनाई करूंगा कि आप इसे ना लें। Realme यहाँ पे काफ़ी जगहों पे फेक स्कैम करता हुआ पकड़ा गया अपने नार्जो सीरीज के लॉन्च गेमिंग लॉन्च इवेंट में भी। यहाँ पर एप्पल के प्रोडक्ट्स पे वो गेमिंग करके लोगों को दिखा रहा था। भाई मतलब कर क्या रहा है, ऑन टू बेंचमार्क स्कोर के साथ यहाँ पर उसने छेड़छाड़ किया और ऑन टू स्कोर में भी बहुत उल्टे सीधे घपले किए, वहां पर भी ऑन टू ने उसे बैन किया हुआ है। तो ठीक है, आप बोलते हो एक तरफ कंज्यूमर फ्रेंडली, हम कंज्यूमर की सुनते हैं, हम कंज्यूमर की ही बात रखते हैं और उसी के हिसाब से हम काम करते हैं, और दूसरी तरफ आप कंज्यूमर को ही बेवकूफ बनाते हैं। I don't understand. बात रही यहां पर कि आपको फोन लेना चाहिए कौन सा, ये भी बताना जरूरी है। अगर आपको बारह हजार रुपए तक के प्राइस में अगर आपको जाना है तो Micromax in one is a far better choice. साथ ही साथ अगर हम बात कर ले यहाँ पर, अगर आपको पंद्रह हजार या उसके ऊपर वाले ब्रैकेट में जाना है, पंद्रह से अठारह हजार रुपए के ब्रैकेट में, यहाँ पे आपको Redmi का Note 10 Pro एक बहुत ही बढ़िया चॉइस है। और अगर बीस हजार के ऊपर वाले ब्रैकेट में जाना है तो भाई मेरे Mi 10i ले लो, अगर 108 मेगापिक्सल ही चाहिए आपको तो Mi 10i कहीं पर बुरा नहीं है। और अगर ब्रांडेड में ही जाना है, मतलब एक रहता है ना कि हाँ मुझे चाइनीज वाले नहीं चाहिए फोन, तो सैमसंग का A52 लो आप, काफी बढ़िया है, ब्रांड वैल्यू है। अब आप बोलोगे कि वो तो सेवन ट्वेंटी जी दे रहा है तो उसे आप क्यों नहीं खराब बोल रहे हो? एक ब्रांड वैल्यू होती है, सैमसंग ने अपना ब्रांड बिल्ड किया है, सैमसंग ऐसी उल्टी सीधी हरकतें नहीं करता है। सैमसंग आपको जो भी देता है, आप ट्रस्ट मी, <clears throat> सैमसंग का किसी भी हैंडसेट्स को आप उठाओ, जो सुपर एमोलेड आपको सैमसंग देगा और जो realme, Redmi या कोई भी ब्रांड आपको जो सुपर एमोलेड देगा उसमें ज़मीन आसमान का डिफरेंस होता है। आप खुद उसे ट्राई आउट करके देख लीजिए। बाकी मेरी तरफ से रिकमेंडेड होंगे दो फोन्स यहाँ पे। अगर आपको पंद्रह हज़ार के ऊपर ब्रैकेट में जाना है तो Redmi का Note 10 Pro ले लें, स्टीरियो स्पीकर मिल जाता है, फास्ट चार्ज मिल रहा है, एमोलेड डिस्प्ले मिल रहा है। और अगर आपको बारह हज़ार तक के सेगमेंट में जाना है तो Micromax in one is a far better choice. Why don't we support our own products? बाकी आपकी क्या राय है, आप क्या सोचते हैं Realme 8 सीरीज के बारे में, कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर और चैनल पर नए तो बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा, क्योंकि मैं ऐसे मजेदार वीडियोस आपके लिए लाते रहते हैं। तो ऐसे प्यार देते रहिए और बोलते रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।